हेलो, स्लीपिंग पिल्स के नाइन्थ एपिसोड में आज हम पढ़ेंगे chemiosmotic hypothesis के बारे में। और इस हाइपोथेसिस को प्रपोज किया था पीटर मिशेल ने। पीटर मिशेल ने दरअसल बताया था कि जो फोटोसिंथेसिस है, इस फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जिसको हम ईटीएस कहते हैं, ये ऑपरेटेड होता है और इस ईटीएस की वजह से ही एटीपी का जनरेशन होता है। ठीक है, तो ये पूरी मैकेनिज्म समझेंगे कि कैसे फोटोसिस्टम, फोटोसिंथेसिस के दौरान क्या होता है, एटीपी का जनरेशन होता है। ठीक, तो ये जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है, ये कहाँ पर ऑपरेटेड होती है? ये ऑपरेटेड होती है थैलाकॉइड मेम्ब्रेन पे। ठीक है, थैलाकॉइड मेम्ब्रेन के अंदर जो स्पेस होता है उसको हम लोग बोलते हैं ल्यूमन, और उसके आउटर साइड जो फ्लूइड है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रोमा। ठीक, और इस थैलाकॉइड मेम्ब्रेन पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट प्रेजेंट हैं, जैसे कि फोटोसिस्टम टू। ठीक है, और फोटोसिस्टम टू से ही अटैच्ड ल्यूमन के साइड एक और कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं water splitting complex, water splitting complex. और इस वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स को ही ऑक्सीजन इवोल्यूशन कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑक्सीजन इवोल्यूशन कॉम्प्लेक्स। ठीक, फोटोसिस्टम टू का ही पार्ट होता है एक और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जिसको हम बोलते हैं फियोफाइटिन। ठीक, कुछ मोबाइल कैरियर प्रेजेंट होते हैं जैसे प्लास्टोक्विनोन, प्लास्टोक्विनोन और प्लास्टोसाइनिन, प्लास्टोसाइनिन। अब इनको क्या कहते हैं? इनको कहते हैं मोबाइल कैरियर। क्यों कहते हैं? क्योंकि इनका पोजीशन फिक्स नहीं होता है थैलाकॉइड मेम्ब्रेन पे, इसलिए इनको क्या बोलते हैं? मोबाइल कैरियर। ठीक है, प्लास्टोसाइनिन, जहां भी टर्म आता है साइनिन मतलब क्या है कि ये कॉपर कंटेनिंग होगा, कॉपर कंटेनिंग होगा तो ये पर्पल या ब्लू कलर का होगा। एक और कंपोनेंट दिख रहा है cytochrome B six and F complex, और ये साइटोक्रोम जो है ये कैसा होता है? आयरन कंटेनिंग होता है, एफ ई कंटेनिंग, तो इसकी वजह से ये कैसा होता है? रेड कलर का होता है। ठीक, फोटोसिस्टम फर्स्ट भी प्रेजेंट है थैलाकॉइड मेम्ब्रेन पे, और इसी फोटोसिस्टम फर्स्ट से कनेक्टेड होता है एक और कॉम्प्लेक्स जिसको बोलते हैं एफ आर एस या फेरोडॉक्सिन रिड्यूसिंग सब्सटेंस। ठीक है, और इसी से कनेक्टेड होता है फेरोडॉक्सिन भी। ठीक, फोटोसिस्टम फर्स्ट से ही लूजली कनेक्टेड होता है फेरोडॉक्सिन। कुछ साइंटिस्ट पहले ऐसा मानते थे कि फेरोडॉक्सिन भी क्या है, मोबाइल कैरियर है, लेकिन बाद में मालूम पड़ा कि मोबाइल कैरियर नहीं है, ये लूजली अटैच्ड होता है किससे, फोटोसिस्टम वन से। ठीक है, थैलाकॉइड मेम्ब्रेन की आउटर मेम्ब्रेन पे एक एंजाइम प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं एनएडीपी रिडक्टेस। ठीक है, और एक और इंपॉर्टेंट कॉम्प्लेक्स होता है जिसको हम बोलते हैं एटीपीएज कॉम्प्लेक्स या C F naught F one complex. ठीक है, एफ नॉट एक ट्रांसपोर्ट प्रोटीन की तरह काम करता है और एफ वन में एक एंजाइम प्रेजेंट होता है एटीपी सिंथेटेज। ठीक है, अभी आगे इसका डिस्कशन करेंगे। अब F naught F one complex जो है वो माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे भी प्रेजेंट होता है, तो उस कॉम्प्लेक्स से डिफरेंशिएट करने के लिए यहाँ पे हम क्या टर्म यूज करते हैं, सी। सी का मतलब क्या है, क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, चलिए, तो थैलाकॉइड मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर को हम समझ गए और थैलाकॉइड मेम्ब्रेन के मेम्ब्रेन पे जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट प्रेजेंट होते हैं उनके बारे में हम समझ गए। एक चीज हमें डायग्राम से क्लियर हो रही है कि भाई स्ट्रोमा साइड क्या है, इनिशियल कंडीशन में देखेंगे तो प्रोटॉन या हाइड्रोजन आयन बहुत प्रेजेंट है और ल्यूमन साइड जो है प्रोटॉन की कॉन्सेंट्रेशन थोड़ी कम है। ठीक है, चलिए अब समझते हैं जरा कैसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऑपरेट होता है। ठीक, तो सबसे पहले क्या होता है, सन से फोटोन आएंगे, क्या आएंगे, फोटोन। सनलाइट आ रही है, इसमें क्या होंगे, फोटोन। ठीक, और ये फोटोन फोटोसिस्टम फर्स्ट को और फोटोसिस्टम सेकंड को एक्टिवेट करते हैं। तो सबसे पहले फोटोन एक्टिवेट करेंगे किसको, एक्टिवेट करेंगे फोटोसिस्टम सेकंड को। ठीक, इन्होंने फोटोसिस्टम सेकंड को एक्टिवेट कर दिया, एक्साइट कर दिया। तो इसकी वजह से क्या होगा, फोटोसिस्टम सेकंड से एक इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में जाएगा जिसको एक्सेप्ट करता है फियोफाइटिन। कौन एक्सेप्ट करेगा, फियोफाइटिन। ठीक है, तो ये क्या हो गया, first electron acceptor, electron acceptor in photosystem two. ठीक है, फिर फियोफाइटिन जो है ये इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट कर देता है किस पर, प्लास्टोक्विनोन पे। ये आ गया प्लास्टोक्विनोन पे इलेक्ट्रॉन आ गया। अब प्लास्टोक्विनोन जो है ये डुअल कैरियर की तरह काम करता है। कैसे, डुअल कैरियर। डुअल कैरियर का मतलब हुआ ये एक तो इलेक्ट्रॉन को भी कैरी कर रहा है और साथ में जो प्रोटॉन प्रेजेंट है स्ट्रोमा साइड उनको भी कैरी करता है। ठीक है, और इलेक्ट्रॉन को तो ये आगे ट्रांसफर करेगा किधर, साइटोक्रोम की तरफ। ठीक है, साइटोक्रोम को कर दिया, क्योंकि साइटोक्रोम जो है वो सिर्फ कैरी कर सकता है किसको, इलेक्ट्रॉन को, प्रोटॉन को नहीं। तो प्लास्टोक्विनोन क्या करता है, प्रोटॉन को स्ट्रोमा साइड से कहां पर ले आएगा, ल्यूमन साइड। कहां पर ले आया, ल्यूमन के साइड, ठीक। फिर जो इलेक्ट्रॉन साइटोक्रोम पे है वहां से इलेक्ट्रॉन जाएगा अगले मोबाइल कैरियर जिसको हमने कहा था प्लास्टोसाइनिन, और यहां से इलेक्ट्रॉन जाएगा फिर फाइनली फोटोसिस्टम वन के पास आ गया, ठीक है। फिर फोटोसिस्टम वन क्या करेगा, यहां पर भी एक फोटोन आएगा, ठीक, यहाँ पर भी क्या आएगा, फोटोन, और इसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन एक्साइट होगा, फोटोसिस्टम वन एक्साइट होगा और ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्साइटेड स्टेट में भेजेगा। यहाँ से इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कौन कर लेता है, एफआरएस या फेरोडॉक्सिन रिड्यूसिंग सब्सटेंस। तो फोटोसिस्टम फर्स्ट में जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, वो क्या होता है, एफआरएस कॉम्प्लेक्स या फेरोडॉक्सिन रिड्यूसिंग सब्सटेंस। यहां से इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, फेरोडॉक्सिन के पास चला गया, ठीक। और फेरोडॉक्सिन फाइनली इस इलेक्ट्रॉन को कहाँ पर पहुंचा देंगे, एनएडीपी रिडक्टेस उस एंजाइम के पास जो आउटर मेम्ब्रेन ऑफ थैलाकॉइड पे प्रेजेंट है, ठीक। फिर ये जो एनएडीपी रिडक्टेज है इसको क्या चाहिए होते हैं, इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक। तो ये दो इलेक्ट्रॉन कहाँ से आएंगे इसके पास, दो मॉलिक्यूल ऑफ फेरोडॉक्सिन से, है ना, दो मॉलिक्यूल ऑफ फेरोडॉक्सिन से इसके पास दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। और ये क्या करेगा, स्ट्रोमा साइड जो प्रोटॉन प्रेजेंट है उनको एक्सेप्ट करेगा। दो इलेक्ट्रॉन है तो उनको न्यूट्रल करने के लिए क्या होता है, दो प्रोटॉन आते हैं, ठीक है। फिर एनएडीपी रिडक्टेज का काम क्या है कि यहाँ पर जो एनएडीपी प्लस है उसको ये रिड्यूस करेगा, ठीक। अब देखो इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आ, पहले के कुछ बुक्स थे वो कहते थे कि भाई ये जो एनएडीपी प्लस है ये दो इलेक्ट्रॉन को और साथ में दो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है और NADPH2 बना देता है। लेकिन जो मॉडर्न थ्योरी है वो कहती है कि भाई ये जो एनएडीपी है ये सिर्फ एक प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। तो अगर सिर्फ एक प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा तो ये कन्वर्ट हो जाता है एनएडीपीएच में, ठीक, और एक प्रोटॉन बच जाता है, इसीलिए बुक में लिखा रहता है NADPH plus H plus, ठीक, क्योंकि ये सिर्फ एक ही प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है और दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, ठीक है। चलो तो ये हो गया NADPH plus H plus बन गया। तो ये पूरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो गया, ठीक है। अब इस पूरे प्रोसेस के दौरान क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट हुआ यहाँ पर, और एक इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्ट के लिए दो फोटोन की रिक्वायरमेंट होती है। एक इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्ट के लिए क्या होता है, दो फोटोन की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, चलो, तो यो जो इलेक्ट्रॉन फोटोसिस्टम सेकंड से चला गया, अब कंटिन्यूअस इलेक्ट्रॉन सप्लाई बनाए रखने के लिए ये जो वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स है ये क्या कराएगा, ल्यूमन में जो वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट है उनका ब्रेकडाउन कराएगा और उनकी वजह से क्या होगा, इनर साइड दो प्रोटॉन, दो इलेक्ट्रॉन और half molecule of oxygen produce होगा। ठीक है, तो अभी हमने पढ़ा कि एक इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्ट के लिए ड्यूरिंग ईटीएस एक इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्ट के लिए दो फोटोन की रिक्वायरमेंट होती है। क्यों? क्योंकि एक फोटोन तो फोटोसिस्टम सेकंड को एक्टिवेट करता है और एक फोटोन फोटोसिस्टम फर्स्ट को एक्टिवेट करता है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि इस प्रोसेस अगर समझें कि दो इलेक्ट्रॉन के लिए क्या चाहिए होंगे हमें, एक इलेक्ट्रॉन के लिए दो फोटोन, तो दो इलेक्ट्रॉन के लिए फोर फोटोन, और अगर हमें कहते हैं आ, एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन को इवॉल्व कराना है एक मॉलिक्यूल के लिए, तो हमें इस रिएक्शन को क्या करना होगा, टू से मल्टीप्लाई करना होगा, है ना, टू से मल्टीप्लाई करना होगा, तो यहाँ पर फोर, फोर इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो एक इलेक्ट्रॉन के रिमूवल के लिए, सॉरी एक इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्ट के लिए कितने चाहिए थे, टू फोटोन चाहिए थे, तो फोर इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्ट के लिए आपको कितने चाहिए होंगे, एट फोटोन चाहिए होंगे। और यही क्वेश्चन नीट में पूछता है कि वन मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन के remove, one, one molecule of oxygen के इवोल्यूशन के लिए कितने फोटोन की रिक्वायरमेंट होती है, तो आंसर हो जाएगा एट फोटोन। और इसी को हम बोलते हैं क्वांटम रिक्वायरमेंट। ठीक है, चलो, तो हम थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे कैसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऑपरेट होता है ये समझ गए। अब इसकी वजह से कैसे एटीपी जनरेशन होगा जरा उसको समझते हैं। ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ फोटोफॉस्फोराइलेशन की बात कर रहे हैं। फोटो से मतलब क्या है, फोटोन या लाइट। ठीक है, और फोटोन और लाइट की प्रेजेंस में क्या हो रहा है, फॉस्फोराइलेशन। फॉस्फोराइलेशन का मतलब या तो होता है एडिशन ऑफ फॉस्फेट ग्रुप, या फिर हम कह सकते हैं एटीपी सिंथेसिस। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एटीपी सिंथेसिस। तो एटीपी का सिंथेसिस हो रहा है किसकी प्रेजेंस में, फोटोन या लाइट की प्रेजेंस में, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं फोटोफॉस्फोराइलेशन। ठीक, तो हम देख रहे हैं कि सारा गेम जो है किसका है, प्रोटॉन ग्रेडियंट का है। प्रोटॉन ग्रेडियंट से मतलब है प्रोटॉन की कॉन्सेंट्रेशन में डिफरेंस। इनिशियल कंडीशन में आपने देखा था कि भाई आउटर साइड क्या था, आउटर साइड प्रोटॉन बहुत था, फिर कुछ प्रोसेस ऑपरेट हो रहे थे यहाँ पर, है ना, जैसे एक वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स ऑपरेट हो रहा था, एनएडीपी रिडक्टेज था, है ना, और प्लास्टोक्विनोन था। इनकी वजह से क्या होता है, ल्यूमन में, ल्यूमन में कहते हैं प्रोटॉन की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हो जाएगी। प्रोटॉन ग्रेडियंट का मतलब हुआ difference in proton concentration, ठीक है। और ये तीन वजह से होता है, एक तो फोटोलिसिस ऑफ वाटर, ठीक है, इसकी वजह से क्या होगा, ल्यूमन में प्रोटॉन की कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होगी। और प्लास्टोक्विनोन की वजह से क्या हो रहा था, प्लास्टोक्विनोन क्या कर रहा था, स्ट्रोमा से H plus ion या प्रोटॉन को लाके कहाँ पर, कहाँ पर भेज रहा था, ल्यूमन में, ठीक है। और जो स्ट्रोमा में प्रोटॉन पहले से प्रेजेंट थे उनका भी यूटिलाइजेशन हो रहा है, और उनका यूटिलाइजेशन कौन कर रहा है, एनएडीपी रिडक्टेस। तो इन तीन रीजन की वजह से क्या होगा, ल्यूमन में प्रोटॉन की कॉन्सेंट्रेशन जो है वो इंक्रीज होने लगेगी, है ना, और स्ट्रोमा में क्या होगा, प्रोटॉन की कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज कर जाएगी, है ना। और इसकी वजह से एक कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस बनेगा, या इसी को कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट कह सकते हैं। तो प्रोटॉन का ग्रेडियंट कैसे बना ये हम समझ गए, ठीक। क्यों इंपॉर्टेंट है इसको देखते हैं कि यही प्रोटॉन ग्रेडियंट और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, क्योंकि भाई चार्ज का डिफरेंस है अक्रॉस the thylakoid membrane, तो चार्ज के डिफरेंस की वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डेवलप हो जाएगा। तो प्रोटॉन ग्रेडियंट और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल मिलके बना देते हैं क्या, प्रोटॉन मोटिव फोर्स। क्या बना देते हैं, प्रोटॉन मोटिव फोर्स। और ये प्रोटॉन मोटिव फोर्स क्या कराता है कि जो ल्यूमन में प्रोटॉन प्रेजेंट है, ल्यूमन में जो प्रोटॉन प्रेजेंट है उनको किधर लाएगा, स्ट्रोमा में, ठीक है। जैसे अभी आपने पढ़ा था थैलाकॉइड मेम्ब्रेन, थैलाकॉइड मेम्ब्रेन पे क्या एफ नॉट और एफ वन, ये क्या है एफ नॉट और ये है एफ वन, ठीक। तो यहाँ पर जो प्रोटॉन है ये अब मूव करना शुरू कर देंगे, कहाँ से, पहले तो इसमें हेल्प करेगा एफ नॉट, एफ नॉट क्या कराएगा, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक। और इस फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन की वजह से क्या होगा, या पैसेज ऑफ प्रोटॉन की वजह से क्या होगा, जो एटीपी सिंथेटेज है, और एटीपी सिंथेटेज कहाँ प्रेजेंट है, एफ वन में, एफ वन में क्या प्रेजेंट है, एटीपी सिंथेटेज, ठीक है। तो इस प्रोटॉन के फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन या मूवमेंट की वजह से ये एटीपी सिंथेटेज एक्टिवेट हो गया, और ये एटीपी सिंथेटेज क्या कराएगा, एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को मिलाकर एटीपी का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है। ये रिएक्शन कहाँ पर होगी, ये रिएक्शन होगी यहाँ पर, एफ नॉट कराएगा ये काम, एटीपी का फॉर्मेशन, एफ वन सॉरी, ठीक है, एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट्स मिलाकर, ठीक। अब यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कि पहले की जो एनसीईआरटी थी उसने कहा था कि भाई जब तो टू प्रोटॉन आयन मूव करते हैं तो वन एटीपी का फॉर्मेशन होता है, और कुछ बुक कहती हैं कि भाई जब थ्री प्रोटॉन का ट्रांसपोर्ट होता है तो वन एटीपी का फॉर्मेशन होता है। न्यू एनसीईआरटी में नंबर ऑफ प्रोटॉन के बारे में कुछ डिस्कशन नहीं किया है, ठीक है। चलिए, तो पूरा मैकेनिज्म हम समझ गए कि कैसे एटीपी का फॉर्मेशन होता है या क्या एक्चुअल में मैकेनिज्म है फोटोफॉस्फोराइलेशन की, या फिर क्या वो हाइपोथेसिस है जिसको कहते हैं chemiosmotic hypothesis, ठीक है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.